अखिलेश यादव पे अफसोस नहीं, मुझे अफसोस अपने लोगों पर है। जहाँ साठ परसेंट मुसलमान हैं वहाँ तुम चार परसेंट यादव तुम्हारे विधानसभा में, तुम जाकर के वहाँ पे क्यों लाइन लगाए हो? आइए आप टिकट बांटने वाले बनिए। मैं तो आपके माध्यम से कहना चाहूँगा इमरान मसूद साहब को कि आप आइए, आपका ऑफिस है, आपकी चेयर है, बैठिए, आप तय करिए पश्चिम यूपी में कहाँ किसको टिकट देना है, आप लीजिए बी फॉर्म, बांटिए उनको। क्यों आप, आप लोग खुद जा कर के वहाँ अपने आप को बेइज्जत कर रहे हैं? हाँ, ये कौम कभी किसी के सामने झुकी थी और ना झुकी है ना झुकेगी इंशाअल्लाह। लेकिन मुझे अफसोस होता है अपने उन भाइयों पर जो लोग जा कर के वहाँ पर इस तरीके से झुक जा रहे हैं एक टिकट के लिए।
ऐसी वजह जो आप बता रहे हैं, आपने बहुत ज़ोर शोर से एक मुद्दा ये भी उठाया कि मुस्लिम क़यादत वाली बात, कोई कई सारे ऐसे वीडियो भी सामने आए जिसमें ज़मीरुल्लाह साहब का वीडियो मंच से शेयर किया गया, बहुत सारे लोगों के पास वो पहुंचा, उसमें कहा गया कि कैसे जो है पीछे मुस्लिम क़यादत को खड़ा किया जा रहा है। लेकिन उन लोगों की अगर सुनी जाए जो अभी भी समाजवादी पार्टी का हाथ थामे हुए हैं, वो ये कहते हैं कि नहीं हमारी पार्टी है, हमारा मंच है, हम जब चाहे नीचे बैठे हैं ऊपर बैठे हैं, आपको काहे तकलीफ हो रही है?
नहीं नहीं, तकलीफ़ की बात नहीं है। ज़मीरुल्लाह हो या कोई और भी हो, मुसलमान है, अगर वो धक्का खाएगा, मंच से उतार दिया जाएगा तो यकीनन हमें इस बात की तकलीफ़ होगी। सात परसेंट यादव मंच पे रहेगा, उन्नीस परसेंट मुसलमान मंच से धक्का मार दिया जाएगा। वो एक अलग बात है कि ज़मीरुल्लाह साहब अपनी पार्टी की बात कर रहे हैं या वो एक उनका मैटर है, लेकिन चूँकि हमको तकलीफ़ हुई तो हमने उस बात को रखा आवाम के बीच में, हमने कहा कि ये गलत हुआ है। अगर आप सबका साथ सबकी विकास या आप एक सेकुलर पार्टी बनने का दावा कर रहे हैं तो ये सेकुलरिज्म की डिफिनीशन नहीं है कि आप उन्नीस परसेंट मुसलमान जिसका जो आपको वोट डालता है, चार बार आप हुकूमत में आए उन्हीं के वोटों की बदौलत, आप उसको मन से धक्का दे देंगे, ये गलत है। और मैं बिल्कुल ज़मीरुल्लाह साहब की बात से इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। आपने जो स्टेज पर देखा वो तो पब्लिक प्लेस पे था, लेकिन आप जाइए समाजवादी पार्टी के ऑफिस में, वहाँ पर जो हालात है मुसलमानों के, जाकर के देख के आइए।
हम्म। कैसे हालात है?
मैं फला, मैं फला विधायक, मैं फला अध्यक्ष जी से कह दीजिए मैं मिलना चाहता हूँ, सिक्योरिटी गार्ड कहे चलिए बाहर चलिए। यह हालात है जिनका आपने नाम लिया, मैं उनके बारे में भी बता रहा हूँ, उनके साथ भी ऐसा हुआ है, लेकिन वो ये नहीं बोलेंगे आपको, बेइज्जत करके भगाए जा रहे हैं। इमरान मसूद के साथ क्या हुआ?
क्या हुआ?
कितने मिला उन्हें?
भगाया गया, बेइज्जत किया गया उनको, धोखा दिया गया।
पर वो खुशी खुशी गए हैं ना।
हाँ मुझे मालूम है, मसूद आलम साहब का एक वीडियो आया है, उसको देखा आपने?
हम्म हम्म।
क्या कहा? इमरान मसूद का वीडियो आया, देखा उसने? उनको जो अल्फाज का इस्तेमाल किया, कुत्ता बना दिया, ये अल्फाज का इस्तेमाल किया उन्होंने। तो मुझे अफसोस होता है इन लोगों पर। मुझे अखिलेश यादव पे अफसोस नहीं, मुझे अफसोस अपने लोगों पर है। जहाँ साठ परसेंट मुसलमान हैं, वहाँ तुम चार परसेंट यादव तुम्हारे विधानसभा में, तुम जाकर के वहाँ पे क्यों लाइन लगाए हो? आइए आप टिकट बांटने वाले बनिए। मैं तो आपके माध्यम से कहना चाहूँगा इमरान मसूद साहब को कि आप आइए, आपका ऑफिस है, आपकी चेयर है, बैठिए, आप तय करिए पश्चिम यूपी में कहाँ किसको टिकट देना है। आप लीजिए बी फॉर्म, बांटिए उनको। आप टिकट मांगने वाले क्यों बने? हाँ? आप टिकट मांगने वाले क्यों जाकर के आप दूसरों के दरवाजे पे गिड़गिड़ा रहे हैं? आपको इस दुनिया में अल्लाह ने इंसाफ कायम करने के लिए भेजा था, आप दूसरों के दरवाजे पे जाकर के आप भीख मांग रहे हैं इंसाफ की कि मुझे भी टिकट मिलना चाहिए। क्यों आप आप लोग खुद जा कर के वहाँ अपने आप को बेइज्जत कर रहे हैं? हाँ? ये कौम कभी किसी के सामने झुकी थी और ना झुकी है ना झुकेगी इंशाअल्लाह। लेकिन मुझे अफसोस होता है अपने उन भाइयों पर जो लोग जा कर के वहाँ पर इस तरीके से झुक जा रहे हैं एक टिकट के लिए।
पर सर जैसे आपने कहा कि हम जो अलायंस करना चाह रहे हैं, हम भी चाहते हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी को हराएँ, लेकिन आप जिन लोगों का हवाला देते हैं, जिनको आप अपना बताते हैं, आप पर जो आरोप लगा रहे हैं वो वो लोग नहीं है जिनको आप अपना नहीं बता रहे, वो लोग हैं जिनको आप अपना बता रहे हैं। वो आपको कहते हैं कि यही बीजेपी के साथ वाले लोग हैं, यही हमको बांटना चाहते हैं, यही चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी आ जाए। दूसरे लोग आरोप नहीं लगा रहे। तो उन लोगों तक आप क्या कहना चाहेंगे, कैसे उनका जो भरोसा है वो आप जीत पाएँगे?
वो देखिए, वो हमारे भाई हैं और उनको सुमैया राना ने एक ट्वीट किया था कि जब टिकट नहीं देना था तो इतना मुझसे बुलवाया क्यों,
अच्छा।
सुमैया राना ने लिखा था।
हाँ।
तो ये लोग उसी किस्म के लोग हैं कि इन लोगों से बुलवाया जाता है, ख़ुद ना बोल करके हमारा जो काउंटर किया जाता है वो अपने लोगों से करवाते हैं ये लोग। ये हमेशा से पॉलिसी रही है नाम नहाद सेकुलर पार्टियों की। दूसरी बात, जो लोग कहते हैं कि हम बीजेपी की बी टीम है, 2014 में हम इलेक्शन नहीं लड़े, समाजवादी हार गई।
हम्म।
2019 में हम 36 सीटों पर लड़े, चलिए 36 सीट हमने जिता दिया अगर आपके हिसाब से।
हम्म।
तीन सौ सड़सठ सीट पे कैसे आप हार गए, कैसे बीजेपी 311 सीट जीत करके आई अगर हम 36 जिता दिए।
चलिए हमने छत्तीस जिता दिया, मान लिया आपकी बात, आपके इल्ज़ाम को हमने सही मान लिया। तीन सौ सड़सठ पे क्या हुआ? हम तो नहीं थे उस पर, फिर क्यों?
हम्म।
2019 में आ जाइए सर, चौदह हारे, उन्नीस सत्रह हारे, 2019 पे आइए, हम तो एक सीट नहीं लड़े ना उत्तर प्रदेश में, पूरे हिंदुस्तान में तीन सीट लड़े। बाईस साल के एमपी को, शिवसेना के एमपी को हमने हराया था, औरंगाबाद में इम्तियाज़ जलील साहब जीत करके आए, दो लाख चौदह हज़ार से बैरिस्टर साहब जीत करके आए, तीन लाख वोट पाए अख्तरुल ईमान साहब किशनगंज में, वहाँ पे बीजेपी नहीं बल्कि कांग्रेस जीती।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप कैसे ये प्रूफ कर सकते हो? पचहत्तर परसेंट मुसलमानों ने भी सपा गठबंधन, सपा बसपा गठबंधन को वोट डाला था, बावजूद उसके जो है बीजेपी अगर साठ सीट जीत करके आती है तो कौन जिम्मेदार है उसका? आप बताइए। हमने तो, हमने भी तो सपा बसपा गठबंधन को वोट डाला था, आपने भी डाला था, आपने भी डाला था, आपके साथ जितने लोग, किसी ने बीजेपी को वोट नहीं डाला। लेकिन ये इल्ज़ाम जो लगाया जा रहा है, चूँकि हम मुसलमान हैं, भाई तीन परसेंट मौर्य अपनी पार्टी बनाता है, आप उसको अलायंस में ले रहे हैं।
हम्म।
चार परसेंट राजभर अपनी पार्टी बनाता है, आप उसको अलायंस में ले रहे हैं। हाँ, तो दो परसेंट चौहान अपनी पार्टी बनाता है, आप उसको अलायंस में ले, आप उसको हिस्सेदारी दे रहे हैं।
हम्म।
मुसलमान उन्नीस परसेंट उत्तर प्रदेश में अगर पार्टी बनाता है तो आप कहते हो तुम बीजेपी के एजेंट हो। क्यों? क्या हम इतनी गिरी हुई कौम है कि इल्ज़ाम आप सिर्फ मुसलमानों पर लगाएंगे? जितनी पार्टियां उत्तर प्रदेश में या हिंदुस्तान के अंदर मुसलमानों की बनी, चाहे वो आसाम में बदरुद्दीन अजमल साहब, उनके ऊपर भी इल्ज़ाम लगाया कांग्रेस ने कि बीजेपी की बी टीम है। हाँ, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पे भी इल्ज़ाम लगा। इसके पहले भी और दो तीन पार्टियां उत्तर प्रदेश के अंदर मुसलमानों की बनी, उस पर भी ये तरीके के इल्ज़ाम लगाए। तो मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि ये इल्ज़ाम मुसलमानों पर ही क्यों? हम कलमा पढ़ने वाले हैं, इसलिए हम पर ये इल्ज़ाम आप लगा रहे हो।
अच्छा, अभी हाँ।
मुसलमान मर जाएगा, मिट जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, जंगलों का रुख कर लेगा, लेकिन कभी बीजेपी के साथ नहीं जाएगा। ये इल्ज़ाम आप जो लगा रहे हैं ना, ये एक बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी पे नहीं लगा रहे, आप इस देश में बसने वाले चौदह करोड़ मुसलमानों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। मुसलमान कभी बीजेपी को वोट नहीं डालता, तीन चार परसेंट डालते हैं, वो अपने ज़ाती मुफाद के लिए कुछ लोग होंगे। <coughs> इस तरीके के इल्ज़ामात लगाने से हमको कोई फ़र्क भी नहीं पड़ने वाला है। जिस समाज का अपना पॉलिटिकल एम्पावरमेंट नहीं होगा वो समाज कभी आगे नहीं बढ़ता।